हेलो दोस्तों, how are you? This side Gurcharan. तो अभी निफ्टी फिफ्टी की एक और कंपनी है, इसके क्वार्टर वन के नतीजे आ चुके हैं। इसका नाम है BPCL, Bharat petroleum के नतीजे आ गए हैं। तो उसके बारे में थोड़ा डिस्कस कराऊँगा मैं आप लोगों को। तो इसका जो है मेन डिस्कस करने का यही पॉइंट है, सेल कम हुई है, सिंपल वन यही पॉइंट है, सेल कम हुई है। सेल कम हुई है तो मेरे कहीं ना कहीं मैंने इन्वेंट्री भी कम यूज़ की होगी। इन्वेंट्री कम यूज़ की है तो उसके अकॉर्डिंग ही जितना मैंने प्रोपोर्शनेटली माल उठाया या माल बेचा, जितना मैंने बेचा उतना ही मैंने माल उठाया भी होगा। तो कम अगर सेल हुई है तो कम भी मेरा, अ, मटेरियल भी मैंने कम बाय किया, लॉस नहीं आया इस कंपनी में। हाँ, मुनाफा ज़रूर कम हुआ ड्यू टू लॉकडाउन कोविड नाइन्टीन। अप्रैल मई को आप छोड़ दो, जून में इन्होंने बहुत बड़ी रिकवरी की है। आपको पता ही सारी ट्रांसपोर्ट चल पड़ी है, सब कुछ हो चुका है। तो उसी के रिलेटेड मैं आपसे ये BPCL के नतीजे डिस्कस करूंगा। प्रॉफिट दो हज़ार छिहत्तर करोड़ आया है, लॉकडाउन ड्राइव टू point three nine पर barrel. Average gross refining margin for the quarter review stood at point three nine barrel versus दो रुपये इक्यासी पैसे था। अभी यह इनका एवरेज मार्जिन पॉइंट थ्री नाइन ही रह गया है। तो BPCL has turned profitability in for the June quarter with the net profit of दो हज़ार छिहत्तर करोड़। जून में इनकी थोड़ी प्रॉफिटेबिलिटी आई है, वही चीज़ें दिखा रहे हैं। तो बाकी आगे दिखाता हूँ मैं आपको। Lockdown, lockdown hit demand which resulted falling gross refining margin. The state run oil सरकारी चलाती refining company has posted a huge loss of तेरह सौ इकसठ crore in the March quarter में इनका लॉस था तेरह सौ इकसठ करोड़ का, जबकि इन्होंने थोड़ी सी रिकवरी कर ली है। एंड प्रॉफिट ऑफ एक हज़ार छिहत्तर करोड़ इन जून दो हज़ार, जून दो हज़ार उन्नीस में एक हज़ार पचहत्तर करोड़ का इनका प्रॉफिट था। मार्च में लॉस आया, अब फिर इन्होंने प्रॉफिट में आ गए। तो कहीं ना कहीं मैं वही आपको चीज़ बता रहा हूँ कि अगर मेरी सेल कम हुई है, रेवेन्यू कम हुआ है, तो डेफिनेटली मेरा कंजम्पशन भी कम हुई है। तो उसके अकॉर्डिंग इन्होंने प्रॉफिट दिखाया है, तो थोड़ा सा पॉजिटिव पॉइंट है। Revenue from operation plunged from 43% sequentially to 49% year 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 basis अठत्तीस हज़ार सात सौ पचासी करोड़ तक इनका आ गया है। Average gross refining margin for the quarter reviewed under point three nine per barrel. The outbreak of COVID-19 globally and resultant lockdown in many countries, including in from March 25th in the March, and had an impact on business of corporation, consequently lower demand with the crude oil and petrochemical product impacted prices, therefore refining margin globally, the company said its BSE filing. Quarter one saw lower refining throughput and revenue from operation due to lower demand petroleum product. It added, market sales were lower than 7.53 million ton compared to 11.11 million. Decreases in mainly MS retail, HSD, high speed diesel and ATF, but partially offset increase in LPG. का LPG में कंजम्पशन ज़्यादा इनकी बढ़ी है, आपको पता ही घर में बैठे लोगों ने LPG ज़्यादा यूज़ किया होगा। On the operating front of earning before interest and EBIT stood उनतालीस सौ पंद्रह crore at a lower operating cost against a loss of छः सौ अठारह crore in the March quarter. Other income fell considerably पाँच सौ तिरानवे crore as against of ग्यारह सौ छप्पन crore in the March quarter ended. तो ये था इनका रिजल्ट था। बाकी आगे याद आप लोगों को मैंने एक येस बैंक के ऊपर वीडियो बनाई थी, आपको बोला भी था येस बैंक को इसको होल्ड करके रखो। ग्यारह का रिजल्ट आपसे analysis किया था, आपको बोला था ग्यारह रुपये के पास अगर नौ दस के पास आता, दस के पास आता तो इसको बाय करो, इसको होल्ड करो। मेरा पहला टारगेट ही अठारह रुपये का। आज इसका शेयर का हाई चेक कर लो, एक बीच के एक वीक के अंदर अंदर इसका, ये देखो येस बैंक के बारे में मैंने बोला था।
टारगेट दे रहा हूँ आपको। ये, ये शेयर, आ, एक मिनट रुक जाओ। आज भी मैंने आपको लोगों को बाय करवाया, मेरी बहुत जून 2019 से लेके, आ, अभी जो जुलाई, अ, जून 2020 है तो फोर्टी, पाँच, पैंतालीस करोड़ का प्रॉफिट दिखाया है इन्होंने। मतलब मेरा 113 करोड़ का प्रॉफिट, अ, जून 2019 में था। ठीक है, प्रॉफिट आया जरूर, आप इस चीज को पॉजिटिव होकर लेके चलो, क्योंकि बहुत लोग इसमें फंसे हुए हैं, बहुत लोग। इस वीडियो को जितनी ज्यादा हो सके आप शेयर करो इस वीडियो को। मैं आपको बोल देता हूँ, ये Share Target दे रहा हूँ आपको, ये, ये शेयर, अ, एक मिनट रुक जाओ। आज भी मैंने आपको लोगों को बाय करवाया, मेरी कॉल देख लो, ठीक है। ये शेयर 13 रुपए से अगर नीचे रहता है, सिंपल मैं बोल रहा हूँ 13 रुपए, if it stay below 13 then it will hit 10 rupee target and 9 rupee target. 10 और 9 रुपए के बीच में आएगा, तब आप इसको दोबारा बाय करो इस शेयर को। जब भी ये शेयर 13 क्रॉस होएगा, 13 क्रॉस हो जाएगा, मेरे को ये पता है। आप इसको टाइम दो, होल्डिंग दो इसको 1-2 मंथ की। ये 13 जब भी क्रॉस होता है, इसका पहला टारगेट में ये फायर हो जाएगा। ये टारगेट 18 रुपए का टारगेट आएगा इसका, 18 रुपए मैं बोल रहा हूँ, 18 रुपए का टारगेट आएगा। 18 और 25 rupees is the my second target.
तो मैंने कहीं ना कहीं आपको अठारह रुपये का टारगेट दिया था। आज इसका हाई चेक कर लो, आज बुकिंग मैंने कर ली है इसकी, फर्स्ट जो पार्शियल बुकिंग थी मैंने कर ली है इसकी, सतारह रुपये तक आया था, ग्यारह रुपये के पास मैंने होल्डिंग की हुई थी। तो ये तो येस बैंक का था। बाकी जो अपना इसका BPCL का यहाँ पे मैं आपको रिजल्ट फिर दोबारा दिखा देता हूँ, जो मनी कंट्रोल की साइड पे अभी तो मैंने कमेंट्री आपको दिखाई थी। ये देखो जून में मेरी सेल देखो कितनी थी, सितंबर में छिहत्तर हज़ार करोड़ थी, तो मेरी अभी सैंतीस अठत्तीस हज़ार करोड़ रह गई है। तो रेवेन्यू कहीं ना कहीं इम्पैक्टेड पड़ा है। अ, तीन और मतलब तैंतीस चौंतीस करोड़ का मेरा रेवेन्यू डाउन हुआ है। पता ही है सेल कम होगी। बाकी आगे देखोगे अगर आप कंजम्पशन देखो, कंजम्पशन भी उतनी मेरी कम ही हुई है। कंजम्पशन यहाँ पे मेरी सेवन, थर्टी वन थाउजेंड थी purchase of traded goods, consumption raw material दस हज़ार करोड़ रह गई, परचेज ऑफ ट्रेडेड गुड्स अठारह हज़ार करोड़ रह गई। मैंने वही बोला ना, अगर मेरी सेल कम हुई है तो मेरा खर्चा भी कम हुआ है, तो उसके अकॉर्डिंग सारा अगर नीचे मैं आपको दिखाता हूँ प्रॉफिट क्या आया नीचे। बाकी मैं तो सीधा साधा बंदा हूँ, मैं तो इसको, मेरे को तो ये पता है सिंपली कौन सी चीज़ कितने रेट पे उठानी है, बस मेरा सिंपल यही फंडा है। मेरे को ये नहीं पता कि कौन सा आप कौन सा इंडिकेटर यूज़ कर रहे हो, क्या एवरेज मूविंग एवरेज, मेरे को ये कुछ इस, इन चीज़ों में नहीं आता, मैं फंसता नहीं हूँ। आप जितना ज़्यादा इन चीज़ों में घुलते रहोगे आप उतना ज़्यादा कंफ्यूज होते रहोगे। मेरे को सिंपल ये पता है कि कौन सी चीज़ कहाँ पे उठानी है, बस मैं तो ऐसे ट्रेड करता हूँ। मेरे को इतनी ज़्यादा टेक्निकलिटी में घुसने का है नहीं, इतने ज़्यादा बंदा घुसता है उतना ही ज़्यादा उसका दिमाग ख़राब होता है, उतना ही ज़्यादा वो लॉस करता है। मेरे को ये पता है। मेरे कॉल्स हिट होने का यही रीज़न है कि मैं सिंपल मेरा फंडा है बस, कौन सी चीज़ कहाँ पे उठानी है। आप सब्जी मंडी जाते हो, कहीं बाज़ार जाते हो, आपको थोड़े बंदे कुछ एक्सपर्ट होते हैं, उनको बार्गेनिंग करनी आती है कि हाँ भैया इतनी इतनी मैं तो इतने ही पैसे दूँगा। तो सिंपली शेयर मार्केट में भी यही चीज़ होती है आपके साथ। तो यहाँ पे देखो, अगर यहाँ पे जो प्रॉफिट आया है सिंपली आपका 2000 करोड़ रुपये प्रॉफिट आया है, 2000 crore profit, net profit M I and associate 2035 crore आया है। तो मतलब अगर मेरा मार्च में अठारह सौ सैंतालीस करोड़ का लॉस था तो अभी मेरा 2000 करोड़ प्रॉफिट आया। सिंपली मैं बोल रहा हूँ जिसने भी ये शेयर बाय करना है, सिंपल आपने चार सौ रुपये का टारगेट लगाना है, चार सौ रुपये का सिंपली स्टॉप लॉस लगाना है। 400 के भाव पे मैं इसको उठाऊँगा, अगर आया तो इसका स्टॉप लॉस लगा के इसको बाय करूँगा। तो मेरा ऊपर का टारगेट मैं आपको दे देता हूँ, 450 का मेरा पहला टारगेट होगा, दूसरा टारगेट मेरा होगा 470 का टारगेट होगा। Whoever wants to buy this share, buy with the stop loss of 400. आपने चार सौ रुपये से नीचे इसको किसी भी हालत में नहीं रखना, फिर ये गिर जाएगा। Whoever wants to buy this share, buy only with the stop loss of 400. I, my first target will be 450 positional, then second target will be 470. It will come and hit.
ओके, ये मेरा सिंपल 400 से नीचे आपने नहीं रखना है इस शेयर को, ठीक है, क्योंकि नतीजे कहीं ना कहीं पॉजिटिव आए, आप इस चीज़ को इग्नोर नहीं कर सकते हो। सेल मेरी कम हुई है, ठीक है, कोई बात नहीं, पर उसके अकॉर्डिंग मेरा कंजम्पशन भी कम हुई है। तो नतीजे मैंने आपको दिखा दिए, 2000 करोड़ का प्रॉफिट आया था। बाकी आगे आपको सिंपल मैं ऑप्शन चेन दिखा देता हूँ। ऑप्शन चेन किसने देखनी हो देखो, सारा नीचे वाला खाना 200-300 रुपये का खाली पड़ा हुआ, जहाँ भी मेरे को सपोर्ट नज़र आ रही है देखो, सबसे बड़ी आप सपोर्ट देखो 400 रुपये की स्ट्राइक के ऊपर दो लाख सतानवे हज़ार के ऊपर इंटरेस्ट। ये ऑप्शन चेन का डाटा है, ठीक है। अगर मैं आपको यहाँ पे नीचे की साइड लेके चलता हूँ, देखो 400 की स्ट्राइक के ऊपर, दोबारा बोल रहा हूँ, 400 की स्ट्राइक के ऊपर देखो, अगर आप देखोगे भी दो लाख सतानवे हज़ार की नीचे आपको नीचे देखो सारे खाली है, नीचे खाना खा सारा ब्लैंक फील्ड है। तो नीचे की साइड अगर मैं देखता हूँ तो 400 की बड़ी सपोर्ट आ रही है। अगर 400 की स्ट्राइक को बेस मान के आप इसको सिंपली बाय कर सकते हो, क्योंकि रिजल्ट कहीं ना कहीं पॉजिटिव आए हैं। तो हाँ, अगर यहाँ पे एक पुट साइड का था, ये कॉल साइड राइटर मैंने आपको दिखाई हुई, कॉल राइटिंग की साइड आपको दिखाता हूँ तो कहीं ना कहीं 400 की स्ट्राइक के ऊपर देखो आप बारह दस लाख बानवे हज़ार के कॉन्ट्रैक्ट राइटर कॉल राइटर लेके कॉल राइटिंग करके बैठे हुए हैं। मतलब वो चाहते हैं कि मार्केट नीचे आए, तो नीचे अगर आती है तो मार्केट 400 की स्ट्राइक को डिस्काउंट करेगी, नीचे तो 400 ब्रेक करके फिर तो नीचे भी जाएगी। सिंपली अपने बहुत बड़ी सपोर्ट जहाँ बनी हुई है दस लाख के बानवे हज़ार के कॉन्ट्रैक्ट की, तो 400 को आप सिंपली बेस मान सकते हो, ठीक है। 400 को बेस मान के ऊपर की तरफ आप जाते हो तो सबसे पहला टारगेट में 13 लाख कॉन्ट्रैक्ट का खड़ा हुआ है 440 की स्ट्राइक के ऊपर। तो सिंपल इसमें कोई मंत्र पढ़ने वाली बात नहीं होती, जिसको ऑप्शन चेन का डाटा पढ़ना आता है या वो सिंपली मैंने आपको बहुत बार सिखा भी दिया हुआ है, तो वो बंदा मार्केट में कभी मार नहीं खाता। ऊपर देखो साढ़े चार सौ की स्ट्राइक के ऊपर 11 लाख के कॉन्ट्रैक्ट पड़े हुए हैं। फिर देखो 500 की स्ट्राइक के ऊपर भी 11 लाख के कॉन्ट्रैक्ट पड़े हुए हैं। चार सौ अस्सी सेवेंटी चार फोर सेवेंटी फाइव का टारगेट तो मैंने आपको दे ही दिया है। तो पाँच सौ पाँच लाख बहत्तर हज़ार के कॉन्ट्रैक्ट चार सौ अस्सी की स्ट्राइक के ऊपर पड़े हुए हैं। तो कहीं ना कहीं ऊपर टारगेट भी मेरा आएगा ही आएगा। जिसने बाय करना मैंने आपको बता दिया है। तो देखो पुट साइड, ये कॉल पुट साइड वाला नीचे वाला कॉर्नर तो मैं देखता ही नहीं होता, ये कम देखता हूँ, मेरे लिए तीन खाने ही काम कर जाते हैं। तो ऊपर का टारगेट भी मैंने आपको बता दिया। वीडियो आपको अच्छी लगी तो शेयर करो, लाइक करो। Thanks Gurcharan here.